दोस्तों, muddekibaat में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का मुद्दा बेहद खास है क्योंकि यह नवी मुंबई की उस शख्सियत से जुड़ा है जिसके बारे में आप भी जानना चाहते हैं। जी हां, मैं बात कर रहा हूं बीजेपी के विधायक गणेश नाइक की। वो गणेश नाइक जिनके नाम से नवी मुंबई की शुरुआत होती है, वो गणेश नाइक जो नवी मुंबई की पहचान माने जाते हैं, वो गणेश नाइक जिन्हें उनके समर्थक नवी मुंबई का राजनीतिक शिल्पकार कहते हैं, वो गणेश नाइक जिनका नवी मुंबई पर उन्नीस सौ पचानवे से ही वर्चस्व रहा है, वो गणेश नाइक जिनके इर्द गिर्द नवी मुंबई और थाने जिले की राजनीति घूमती रही है। तो सवाल यह है कि आखिर ऐसी क्या बात हो गई, आखिर ऐसी कौन सी जरूरत आ गई है, ऐसी कौन सी कमी खलने लगी है कि नवी मुंबईकर गणेश नाइक की तलाश में जुट गए हैं। इस सवाल का जवाब देने से पहले आपको कुछ फ्लैशबैक में ले जाना होगा। तारीख 18 अप्रैल इसी साल 2022 की घटना है, जब उनकी एक महिला परिचित ने यह दावा करते हुए पुलिस में केस कर दिया कि गणेश नाइक उसके बेटे के जैविक पिता हैं, लेकिन उसे उसकी पहचान और हक नहीं दे रहे। मामला पूर्व मंत्री और नवी मुंबई के सर्वे सर्वा गणेश नाइक से जुड़ा था, इसलिए उनके राजनीतिक विरोधी इसे नहीं भुनाते, ऐसे कैसे हो सकता था। सबसे पहले जिस एनसीपी को गणेश नाइक छोड़कर आए थे, वहां से विरोध में आवाज उठी। एनसीपी की महिला कार्यकर्ताओं ने पुलिस उपायुक्त कार्यालय में धरना प्रदर्शन किया और उनके गिरफ्तारी की मांग की। दस दिनों तक यह हंगामा खूब चलता रहा। यूं कहें कि गणेश नाइक के सभी प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष विरोधियों और प्रतिद्वंदियों ने लगातार ऐसी कोशिशें की, या यूं कहें कि कुछ ऐसी साजिशें भी की गई ताकि गणेश नाइक गिरफ्तार हो जाएं। थाने सेशन कोर्ट से भी प्री बेल मिलने में हो रही देरी के बाद यह माना जाने लगा कि अब बीजेपी विधायक अरेस्ट हो सकते हैं, लेकिन मामला बॉम्बे हाई कोर्ट से अग्रिम जमानत मिलने के बाद थम गया। उनके विरोधियों के मंसूबों पर पानी फिर गया। फिलहाल मामला विचाराधीन है और गणेश नाइक अग्रिम जमानत पर हैं। इस घटना के बाद गणेश नाइक कार्यकर्ताओं से दूर हैं, मीडिया से दूर हैं और सुर्खियों से बच रहे हैं। संभवतः यही वजह है कि नवी मुंबई की जनता उन्हें पहले की तरह फिर से सक्रिय और साक्षात देखने के लिए लालायित है। नवी मुंबई में उनकी कमी खलने लगी है। ऐसे में गणेश नाइक कब लौटेंगे, इस पर सबकी नजर है। जनता जानना चाहती है कि आखिर अब वे क्या करेंगे। सब नजर लगाए बैठे हैं कि एक दिग्गज नेता अब अगला कदम कौन सा उठाएगा।
शायद यह सवाल आपके भी मन में हो। इसका जवाब देने से पहले आपको यह समझना जरूरी है कि आखिर गणेश नाइक नवी मुंबई के लिए महत्वपूर्ण क्यों है। याद करिए उन्नीस सौ बयानबे की वो घटना जब अयोध्या में बाबरी मस्जिद ढांचा गिराए जाने के बाद मुंबई में हिंदू मुस्लिम दंगे हो गए थे। बुरे हालात थे उस वक्त, पूरी मुंबई जल रही थी। थाने और रायगढ़ के कई इलाकों में आगजनी और हिंसक घटनाएं भी हुई, लेकिन इन सब के बीच नवी मुंबई में अमन और शांति कायम रही। कोई दंगा बवाल नहीं हुआ, कोई हिंदू नहीं मरा, किसी मुसलमान का घर नहीं जला। उस दौर को देखने वाले पत्रकार, समाज सेवक और नेता सब मानते हैं कि यह सब गणेश नाइक की राजनीतिक सूझबूझ के चलते हुआ। नवी मुंबई में सद्भावना बनाए रखी, अपने सर्वधर्म समभाव की भूमिका और राजधर्म का पालन किया। उन्नीस सौ पचानवे से लेकर 2020 तक के 27 सालों के कालखंड को अगर देखें तो नवी मुंबई में गणेश नाइक की एक छत्र सत्ता रही। मंत्री, विधायक और महानगर पालिका में सत्ता के सूत्रधार और सलाहकार के तौर पर उन्होंने नवी मुंबई में साधन सुविधाओं का जो विकास किया वह ना तो थाने में हो सका ना मुंबई में। इसमें सिडको की भूमिका को नकारा नहीं जा सकता, लेकिन सच यही है कि गणेश नाइक की सर्वसमावेशी विकास नीतियों के कारण ही नवी मुंबई पानी, परिवहन, नागरिक सेवा, विकास और सुविधाओं में उत्कृष्टता के पायदान पर नंबर वन बन सकी। बीते 10 सालों से महानगर पालिका को लगातार मिल रहे राष्ट्रीय पुरस्कार इसका सबूत देते हैं। संभवतः इन्हीं कारणों से जनता हर बार गणेश नाइक को ही चुनती और नवी मुंबई की सत्ता सौंपती रही है। जाहिर है उनके विरोधी इस तिलिस्म को तोड़ना चाहते हैं, अपना वर्चस्व बनाना चाहते हैं, सत्ता हासिल करना चाहते हैं और यह सब गणेश नाइक के वर्चस्व और सक्रियता के रहते हुए संभव कैसे हो सकता है? तो क्या यह मान लिया जाए कि जिस लिव इन रिलेशनशिप के मुद्दे को गणेश नाइक के विरोधियों और प्रतिद्वंदियों ने उनके खिलाफ भुनाने की कोशिश की, दरअसल वह राजनीतिक वर्चस्व हासिल करने की एक बड़ी कूटनीति थी? कुछ एक्सपर्ट मानते हैं कि एनसीपी ने बदला लेने के लिए गणेश नाइक के खिलाफ रेप का नया केस दर्ज कराया। रणनीति यह थी कि गणेश नाइक के गिरफ्तार होने से मामला दूर तलक जाएगा, नवी मुंबई की राजनीति में उथल-पुथल होगी, नाइक के चरित्र और कामकाज को लेकर जनता में बड़ा भ्रम पैदा होगा, पालक के तौर पर बनी उनकी बड़ी छवि खराब होगी तो जनाधार भी टूटेगा, मामला संगीन बनेगा तो बीजेपी अपने ही विधायक से इस्तीफा मांगेगी।
यानी पॉलिटिकल स्पेस मिलेगा तो राजनीतिक खेल जीतना आसान हो जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। आखिर इसके क्या मायने हैं? आखिर वे कौन लोग हैं जो गणेश नाइक की छवि और वर्चस्व को खत्म कर फायदा उठाना चाहते हैं, राजनीतिक गोल साधना चाहते हैं, पॉलिटिकल स्पेस में खुद को फिट करना चाहते हैं? एनसीपी पहले ही फ्रंट फुट पर आकर गणेश नाइक का विरोध कर चुकी है, उसके नेता विरोध कर चुके हैं। इसके बाद शिवसेना नेताओं का नाम सामने आया। सोशल मीडिया पर पालक मंत्री एकनाथ शिंदे पर उंगलियां उठी कि वे थाने जिले का बादशाह बनना चाहते हैं, नवी मुंबई महानगर पालिका में शिवसेना का भगवा लहराकर सत्ता हासिल करना चाहते हैं। संभवतः इसीलिए गणेश नाइक को कमजोर करने की चाल चल रहे हैं। हालांकि नवी मुंबई शिवसेना ने फेसबुक पर एक पोस्ट डालकर इसका बड़ा खुलासा कर दिया। शिवसेना के हैंडल से लिखा गया कि बीजेपी विधायक गणेश नाइक के खिलाफ कोई और नहीं बल्कि खुद बीजेपी की विधायक मंदाताई म्हात्रे हैं। नाइक के खिलाफ रेप केस दर्ज कराने वाली महिला को भी मंदा म्हात्रे के साथ तस्वीर में दिखाया गया। इसकी वजह बताई गई कि चूंकि मंदा म्हात्रे भले ही बीजेपी में है, लेकिन गणेश नाइक के धुर विरोधी हैं। कई मोर्चों पर मंदा म्हात्रे के बयानों ने इसका सबूत भी दिया है। बताया गया कि यह सब बीजेपी नेताओं के अंदर खाने की करतूत है और उनका ही किया धरा है। इसका एक मतलब तो यह भी हो सकता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि इसी मामले के बहाने बीजेपी के विरोधी नाइक और मंदाताई म्हात्रे में नई और बड़ी दरार पैदा करना चाहते हैं, फूट डालो और राज करो की रणनीति चलाना चाहते हैं। खैर, इसका खुलासा होना अभी बाकी है। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि अगर यह कोशिश कामयाब होगी और गणेश नाइक का वर्चस्व नवी मुंबई से खत्म होगा तो इसके परिणाम क्या होंगे? सत्ता पर कौन काबिज होगा और उसे कैसे चलाएगा? अधिकांश एक्सपर्ट यह मानते हैं कि गणेश नाइक जिस तरह नवी मुंबई को संभालते रहे हैं, दूसरी पार्टी में ऐसा कोई भी लोकल लीडर नहीं है जो संभाल सकता है। एक दौर में गणेश नाइक खुद मंत्री थे, उनके बड़े बेटे डॉक्टर संजीव नाइक सांसद थे, छोटे बेटे संदीप नाइक विधायक थे और भतीजे सागर नाइक महापौर। यानी एक ही घर में एक हाथ के नीचे पूरी सत्ता थी। इस पर घराने शाही के भी खूब आरोप लगे, चुनाव में मुद्दे भी बने, लेकिन इसके फायदे भी बहुत हुए। सटीक और शीघ्र निर्णय सटीक और शीघ्र निर्णय हुए। विकास के महत्वपूर्ण उपक्रमों को चलाने में और उन्हें सफल बनाने में कोई खींचतान नहीं हुई। सत्ता केंद्रीकृत होने से राजनीतिक उथल पुथल नहीं हुई, जिसका फायदा नवी मुंबई के विकास को आगे बढ़ाने और देश की नंबर वन सिटी बनाने में देखने को मिला।
अब यदि नवी मुंबई में गणेश नाइक की बजाय महाविकास आघाड़ी दलों की सत्ता आती है तो उसके क्या नफा नुकसान हो सकते हैं, यह चिंतन का विषय है। लेकिन मैं बात कर रहा हूं किसी पार्टी की नहीं, मैं बात बीजेपी की भी नहीं कर रहा हूं, शिवसेना या एनसीपी कांग्रेस की अच्छाई बुराई की भी बात नहीं कर रहा हूं। मैं बात कर रहा हूं सत्ता के विकेंद्रीकरण की, मैं बात कर रहा हूं मल्टी पार्टी सत्ता की, मैं बात कर रहा हूं उस नेतृत्व की जो नवी मुंबई की बजाय बाहर से होगा। अधिकांश नवी मुंबईकर ऐसा मानते हैं कि तीन दलों की सत्ता होगी तो निजी फायदे के लिए मल्टी पार्टीज नेताओं में सरफुटौवल होगी। फिलहाल पालक मंत्री से मिलने के लिए थाने जाना पड़ता है, सांसद पहले से ही दूरी बनाए हुए हैं और जब मल्टी पार्टीज पदाधिकारियों का मनपा में हस्तक्षेप बढ़ेगा तब गुड गवर्नेंस कैसे चलेगा? उन नवी मुंबईकरों का क्या होगा जो आज तक नवी मुंबई की लीडरशिप में अमन और शांति से रहते आए हैं? क्या सत्ताधारियों से उनका वैसा ही संपर्क और समन्वय बना रहेगा? यह सवाल नवी मुंबईकरों के हैं जो समझने लगे हैं कि अगर नवी मुंबई में सर्वधर्म समभाव और सर्वसमावेशी विकास चाहिए तो गणेश नाइक जैसा मानुष होना चाहिए जो हर समय नवी मुंबई में उपलब्ध हो, हर समय सक्रिय हो और जो सबके साथ स्नेहल और सद्भावनापूर्ण व्यवहार रखता हो। कोरोना लॉकडाउन के दौरान जिस वक्त सभी पार्टियों के नेता लगभग नदारद थे, उस वक्त गणेश नाइक ने नवी मुंबईकरों का पालकत्व संभालकर उनके लिए दिन रात एक किया। वैसा कोई और कर पाएगा क्या? इसका जवाब आखिर कौन देगा? फिलहाल पालक कहे जाने वाले गणेश नाइक हालिया घटना के बाद खामोश हैं। उनकी खामोशी के बीच महाविकास आघाड़ी के दल सत्ता परिवर्तन के सपने देख रहे हैं और महानगर पालिका को हथियाने की तैयारी में है। हालांकि गणेश नाइक के समर्थक दावा कर रहे हैं कि उनके नेता जल्द लौटेंगे, वो शेर हैं और दोबारा नई ताकत के साथ मैदान में उतरेंगे। नवी मुंबईकरों के लिए, विकास के लिए और उन विरोधियों को जवाब देने के लिए भी जो उन्हें गिराकर अपनी सत्ता काबिज करना चाहते हैं और राजा बनना चाहते हैं। बीजेपी और गणेश नाइक के समर्थक दावा कर रहे हैं कि कोई लाख कोशिश कर ले, लेकिन नवी मुंबई में गणेश नाइक और बीजेपी का तिलिस्म कायम रहेगा। गणेश नाइक कल भी यहां के राजा थे और आगे भी उनका ही साम्राज्य कायम रहेगा। जैसा कि अक्सर वे अपना नारा दोहराते आए हैं कि राजा का राजपन, आजपन, उदयापन। muddekibaat में आज बस इतना ही। दीजिए हमें इजाजत, लेकिन ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए tv1india live. नमस्कार। लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1india live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।